हालो फ्रेंज कैसे आप अप सब आई होब आफ सब अच्छे होंगे स्वागत है अप लोगों का मेरे चैनेल बगी चे खोईशोक में आज में बताओंगे आप लोगों को मैंगो ब्रांच कटिंग करके एक नाया प्लांट कैसे बनाना है शिफ्ट कटिंग से मिट्टी में को । किसे बनता है तो ऊपर में नोड हनाख में जूप कम कर देना ब्रांचेस का जो लंबाई हो वह एक फिटी हो एक फिट से थोड़ी ज्यादा हो लेकिन डिर्व फिट दो फिट ना ले उससे अच्छे नहीं बनेंगे अच्छे से नहीं हुगेंगे और नीचे का जो मिट्टी में दबाना है वह इससा को एक इंच करीब हलके हलके छीले ऐस सारा छीलका ना निकाल दे ऐसे छीलके इसमें रूटीन हर्मोन कुछ लगा ले आपके पास जो भी हो मैं अलोवेरा लगाओंगी आपके पास जो भी रूटीन हर्मोन हो या तो हल्दी लगा लिया दलचीनी लगा लिया पाउडर जो रूटीन हर्मोन के राते हैं वही लग कि घचो को देषान प्लांट नाुक प्लांट बना पाऊं ऐसे अचिकश्च्छ लगे रॉप 어떡 do दूसरा प्लांट बना सकते सैंसे असान तरीका से его करी से इसका चेंफ से तो मिट्टी को अच्छा से दबाएंगे तभी उसको रूट निकलने में मदद मिलेगी और इसका मिट्टी में त्यार की हूँ ज्यादा मिट्टी है थोड़ी से मात्रा में कोको पीठ है और सुखा नीम के पत्ते हैं तिनों मिक्स करके लगाई हूँ तो मिट्टी का भाग ज देखूंगी बड़ा हो गया है तब इसको मैं अलग पर्ट में लगाऊंगी इसको खादू डालोंगी तो आप लोग अगर प्लास्टिक का ऐसे बोतल में लगाना चाहें तो एक लिटर का जो बोतल होते हैं उसको बीचो बीच काट ले उसको धकन का उपर का हिस्स्चा जो मैं आज पूरे 35 दिन बाद निकाली हूँ गाच के निच्चे रखी थी लेके आई हूँ इधर तो आप लोगों को दिखा रही हूँ तो आप लोग खुद अपने खुद से देखिए कैसा रिजल्ट है इसका और ये जो ग्रीन ग्रीन दिख रहे हैं आप लोगों को ये को दिखा रही हूँ दोनों सक्सेस हुए हैं और पूरी तरह से सक्सेस हुए हैं अच्छे से निकले हैं इसके अंकुरन देखिए कितने अच्छे से हुआ हैं एक बड़ा हुआ है और एक उसमें ग्लास में छोटे से हुए हैं लेकिन दोनों ब्रांचेस ग्रीन हैं एक तम अभी और इसमें फंगी साइड लगा के बाद में रखी हूं और मिटी में मैं थोड़ी सी छी रख दी थी बाद में पहले नहीं था इसलिए तो आप लोग देखी पा रहे होंगे दनों कितने अच्छे से हो गए हैं 35 दिन में तो फ्रेंस आप लोग भी ऐसे लगाएं बड़ कोई पोधा हो आप लोग के पास बड़ियां मीठा वाला मुसका आप दूसरे जगा लगाना चाहें तो ऐसे चोटे से कटिंग लाके मीठी में ऐसे दबा के रखे कुछ दिनों के लिए 35 दिनों के लिए 35 चालिस तो इसका अंकुर निकल जाएंगे तो अभी मैं इसको चें नहीं करूंगी 70 दिन के बाद ही मैं इसको देखूंगी कितना रूट हुआ है नहीं हुआ है अभी हिलाओंगी भी नहीं और निकालूंगी भी नहीं निकाल के देखने कोशिश करूंगी तो मर जाएंगे तो 70 दिन 75 दिन बाद मैं 75 दिस के बाद निकालूंगी तो फिर comment जरूर किजिएगा friends तो देखिए ऐसे करके बनाना बहुत आसान है आप लोग भी कोशिश किजिएगा और मैं बहुत सारे viscous का भी cutting hair layering करके बनाई हुआ आप लोग मेरा channel में देख सकते हैं bye friends